दूसरे महाविद्धा आनी भारत वाकिस्तान युद्धा लाई शश्वी करना रे डकोटा लढ़ाव विमान पंचत्तर वर्षानंतर पुन्ना फिनिक्स करगन भरानी घेना रहे एरफोस ने ये विमानाचे नवयने आधुनीकी करन केली आहे बंगलोर महदिल होना रहे एरो इंडिया शो मदे विमान कवायत साधर करना रहे वायूसेना ये विमानाक्थ अत्याधूनिक सवरुपाट ठेवना रहे इंग्लन मदे निर्मान केलेले डकोटा विमानाने 1178 मदे दुसरेया महा युद्धा बरबर भारत पाकिस्तान युद्धात महत पुर्ण भुमी का बजावली आहे ततकालिन रॉयल इंडियन वाई सेना मदे डकोटाचे विशेश महत वहते इंग्रत गेलानांतर भारता कडे सोताचे काही विमान होते पर दुकालांतराने शस्त्र वाहुन नेन्याक अपईशी ठरल्लाने या विमानांचा वापर बंद जहला होता गेला 3-4 दशका पासुने विमानांचे नुतिनी करन सुरू करनात आले आनि महनतीने मोठे येशे ही मिलाले आहे देकोटा विमान भरारी गेना साथी सज्ज जाले आहे हे विमान 24 फेबरुआरी दर मैं बैंगलोड एथुन एरो इंडिया नौ शोव मजे सहभागी होना रहे महनती आवर्षी डकोटा लढ़ाव विमान हे सर्वानचे आकर्षनाचे केंदर असेल असिविंग कमांडर अनुपम बैनर जी मनाले ओजर विमान तड़ावर ये विमानाचे एशेश्वीते साथी एक छोटा कारिक्रम होईल आनि त्यानंतर हे विमान ओजर हुन बंगलोड साथी गगन भरारी घेल डकोटा हैक लढ़ाव विमाना हे त्यावी विमानाचे की मत 80,000 एरो होती ब्रेटिश सरकार ने विमाना साथी कही भारतिय पायलाटन ना विशेश प्रसिक्षन दिले होते एको निश्य तीस मादे डकोटा ततकलन रॉयल इंडियान वाईस सेना मदे दाखल करना गाले लडाक आने उत्तर पुरव भागा सुरक्षा करना साथी ही विमान उपयुक्त ठर ले विमाना ने पहले भारत पाक युद्धात शेनगर थे नेले होते भगवान पगारे महावाइस निउस नाशिक बियाडी के लिए इन पर्टिकुलर जब ये डकोटा प्लेन जो विंटेज फ्लाइट का एक हिस्सा इंडियन एर फोर्स की आज यहाँ लैंड किया है इसको फ्लाइ कर रहे हैं 11 बियाडी के चीफ टेस्ट पैलेट काप्टन अजय मैनन और उनके साथ उनका क्रू भी है इस प्लेन को 2011 में वापिस से री सेरेक्ट किया गया था अर्दू 2018 में इसको हॉनरेबल मेंबर ऑफ पालियमेर्ट श्री राजीव चंद्रेशेकर ने इसे इंडियन एर फोर्स को गिफ्ट किया है यह 1947 से असी के दशक तक विमान जो है इंडियन एर फोर्स के पास था और इसको 1947 के उपरेशन्स में यूज किया गया था ट्रूक्स को ट्रांसफर करने के लिए यह पहला विमान था जो ले में लैंड किया था यह कमोडोर मेहर सिंग ने और इसके पहले